Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे meme tokens की जिनके बारे में काफी बातें हो रही है इन दी मार्केट एंड क्या वो कर सकते हैं इसके बारे में भी बात करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। जहां पे हम बात करते हैं meme token कैटेगरी की, यस वो एक रिस्की इन्वेस्टमेंट जरूर रहता है, बट उसी के साथ साथ काफी अच्छे फ्रूटफुल रिजल्ट्स हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिलते हैं, जैसे कि हमने देखा in the past as well. पहले लोग बात करते थे कि क्यों हम मीम टोकन्स परचेज करें, स्पेशली यहाँ पे बात करें जब dogecoin यहाँ पे मार्केट में था, people hardly use to purchase Dogecoin. उस टाइम लोगों का फोकस था ऑन बिटकॉइन एंड इथीरियम। आज के टाइम में भी मैं यही बोलूंगा कि फोकस होने चाहिए on the blue chip cryptos, but उसी के साथ साथ अगर कुछ मीम टोकन्स आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है। अब कौन से meme tokens हैं जो काफी अच्छा कर रहे हैं एंड कौन से ऐसे meme tokens हैं जो हमने यहाँ पे परचेज करके रखे हुए हैं, इनके बारे में आपको बताएंगे। सबसे पहले अगर इस लिस्ट में बात करें जो कि रैंकिंग के हिसाब से भी टॉप में चल रहा है, अगर हम meme token कैटेगरी बात करें is the Dogecoin. तो साइड में आप देख सकते हो हमने यहाँ पे कैटेगरी ओपन कर दिया ऑफ the meme crypto. सबसे पहला crypto अगर यहाँ पे बात करें which is the Dogecoin. Dogecoin काफी टाइम से मार्केट में है, हम सब जानते हैं। Dogecoin के बारे में ये भी बोला जाता है कि इसका प्राइस को ऊपर ले जाने में खाली एक आदमी का हाथ है, which is Elon Musk. Dogecoin हमने भी यहाँ पे परचेज करा था जब इलॉन मस्क ने ट्विटर को टेक ओवर करा था। हम लोग नहीं जानते कि यहाँ पे इलॉन मस्क आप dogecoin को लेकर आएंगे एज अ पेमेंट मेथड, अगर वो लेकर आते हैं इन दी ट्विटर और नॉट, वो भी एक अजम्पशन मार्केट में चल रही है। तो dogecoin यस एक ऐसा meme token जरूर है जिसमें काफी लोगों की नजरें हैं because of several reason. But इसी के साथ अगर हम बात करें प्रीवियस टाइम्स की ऑफ dogecoin, जब इलॉन मस्क ने इसके बारे में बात करनी स्टार्ट हुई थी तब इसका प्राइस इंक्रीज हुआ था अच्छा खासा। वहां पे इसने अपना ऑल टाइम हाई भी बनाया था, जैसा कि आप साइड में देख सकते हो ऑफ 73 सेंट्स। वहां से अभी डाउन चल रहा है 88.3%। काफी लोगों का ये मानना है कि Dogecoin can be a good investment because यहाँ पे इलॉन मस्क जिन्होंने खुद परचेज करके रख रखा है वो किसी भी टाइम यहाँ पे और ट्वीट कर सकते हैं। Now that specially that he is the owner of Twitter, अब कब वो ट्वीट करते हैं सब लोग उस चीज का वेट कर रहे हैं। But yes I must say कि dogecoin हम लोग होल्ड करके चल रहे हैं, जितने भी हमने परचेज करे हैं हम उनको होल्ड करके चल रहे हैं, we are not selling it. The reasons are simple, जैसे कि हमने आपको प्रीवियसली भी बताया, dogecoin एक ऐसा crypto है जिसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता, कब वो पंप कर जाएगा, कब वो शूट अप कर जाएगा, इसके बारे में भी नहीं कहा जा सकता। बट यस अगर हम यहाँ पे बात करें रिटर्न्स की तो dogecoin से काफी अच्छा रिटर्न बाकी के meme token जो है आज के टाइम में दे रहे हैं। Dogecoin के बारे में अगर हम बात करें लास्ट 60 डेज में 10.4% यहाँ पे अप गया है।
उसके अलावा सारा नेगेटिव में चल रहा है। बट इसके अलावा भी अगर हम बात करें बाकी मीम टोकन्स की, they are actually performing well. Dogecoin के बारे में जैसे हमने पहले भी बोला, एक ऐसा crypto जो ना फेंका जाता है, ना निकाला जाता है इन दी मार्केट, ना होल्ड करा जाता है। एक कंफ्यूजन सी बनी हुई है in the mind of the investor जिन्होंने Dogecoin होल्ड करके रखा है आज के टाइम में। इसी के साथ बात करें अगर हम second in the list of meme token category is Shiba Inu. Shiba Inu जो सबका फेवरेट है, इसमें कोई भी शक नहीं है। लास्ट सिक्सटी डेज में अप है sixty point six percent, last thirty days में ten point nine percent, last fourteen days and last seven days में नेगेटिव जरूर चल रहा है, लास्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में अप है four point five percent. Now what is there in Shiba? Shiba एक ऐसा crypto रहा है शुरू से जो काफी नए इन्वेस्टर जो है वो crypto market में लेकर आता है, अट्रैक्ट करता है बहुत सारे नए investor in the crypto market and probably the one crypto जो ऑलमोस्ट सबके अकाउंट में होगा, सबके पोर्टफोलियो में होगा। shiba INU को कोई भी इग्नोर नहीं करता। सब लोग जानते हैं कि shiba में क्या क्या चीजें हैं जो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। shiba जब पंप करता है तब भी लोग होल्ड करते हैं, shiba जब डंप करता है तब भी लोग होल्ड करते हैं। लुकिंग इनटू क्या क्या चीजें उसमें बन रही है। जब इनिशियली shiba INU लॉन्च हुआ था, वो लॉन्च हुआ था only as a meme crypto जिसकी कोई भी यूटिलिटी नहीं है। आज के टाइम में जहां पे हम बैठे हैं, we are waiting for a L two blockchain जो कभी भी सामने आ सकता है। अगर यहाँ पे हम बात करें शितोशी की, उन्होंने अपना बायो फिर से चेंज करा है एंड इनका जो बायो है that is like a puzzle, सबके लिए एक पजल, एक परेशानी सी बन गई है। तो इनका आप ट्विटर हैंडल देख सकते हो, इनका बायो देख सकते हो, on fire and on schedule. अब कब ये शेड्यूल्ड है कुछ भी ऐसा नहीं बताया, बट यस काफी लोग अब एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि shibarium कब लॉन्च होगा, उसकी वजह से हम लोग यहाँ पे देखेंगे shiba का प्राइस इंक्रीज होते हुए, because वहां पे काफी बर्न्स होने की बातें चल रही है रिगार्डिंग shiba INU. अब हम बात करें the third token which is related to Shiba Inu is the Bone. Although Bone जो है वो meme token की कैटेगरी में नहीं आता लॉजिकली स्पीकिंग, बट फिर भी अगर उसको हम meme token की कैटेगरी में लेते हैं तो Bone is one crypto जो आप इग्नोर नहीं करोगे आज के टाइम में, स्पेशली जहां पे shibarium लॉन्च होने वाला है। Bone will be used as a gas fees and काफी लोग काफी अच्छी अजम्पशन price prediction लगा रहे हैं यहाँ पे bone token की। Bone token हमने भी परचेज करा है एंड ये हम आपको पहले भी बता दें, सारे के सारे meme token जिनकी हम बात कर रहे हैं उन सबको हमने अपने किटी में रख रखा है, बट उनमें क्या क्या चीजें हम कर रहे हैं वो भी आपको एक्सप्लेन करेंगे वीडियो के एंड में। Bone token हम यहाँ पे होल्ड करके चल रहे हैं only looking into Shibarium. Shibarium से पहले हम लोगों ने bone token एक टाइम में परचेज करा था, बट that was like कि चलो यार परचेज कर लेते हैं, shiba के इकोसिस्टम में आया कुछ ना कुछ तो ये भी करेगा, परचेज कर लेते हैं। But now when the utility of Bone is here, सब लोगों को यही लग रहा है कि Bone जो है काफी अच्छा यहाँ पे प्राइस राइज लेकर आएगा। अब कितना उसका प्राइस राइज होता है that is a thing to be seen. But अगर करंटली हम बात करें Bone की, साइड में आप देख भी सकते हो वन डॉलर एटी सिक्स सेंट्स का चल रहा है, लास्ट 24 आवर में आप है 4.1%, लास्ट 60 डेज से कंपेयर करते हो 126% आप है, लास्ट 30 डेज में 34%, लास्ट 14 डेज में 5.7%, लास्ट 7 डेज में 11%।
Bone हमने परचेज करा था at one dollar around fifteen to twenty cents के आसपास। वहां से अभी तक हमें Bone में प्रॉफिट तो हो रहा है, but looking into all the things जो Bone के साथ हो सकती है after Shibarium launches in the main net, वो कहीं ना कहीं हमें एक्साइट करता है, हमें मजबूर करता है Bone को और होल्ड करने में। And yes, why not hold it. जहां पे हम लोग Bone के बारे में इतनी बातें कर रहे हैं, हम लोग भी उसको होल्ड करके चलेंगे, देखेंगे कि shibarium लॉन्च होने के बाद Bone की यूटिलिटी कितनी सामने आती है एंड कहां तक उसका प्राइस आता है। Can it do ten x? काफी लोग बोल रहे हैं कि बहुत ईजीली, बट अगर इसके हम ऑल टाइम हाई की बात करें that was fifteen dollar fifty cents जो कि इसने बनाया था ऑन दी लॉन्च. उसके बाद ये फॉल हुआ था, वहां से आज के टाइम में काफी ज्यादा ऊपर Bone जो है वो जा चुका है। आप साइड में परसेंटेज देख सकते हो, परसेंटेज काउंट करने की दिक्कत मैं भी नहीं लूंगा। एंड इसी के बारे में अगर बात करें, Bone is a good investment currently it looks like, जहां पे हम बात कर रहे हैं shibarium की, बट अगर shibarium यहाँ पे डिले होता है फॉर व्हाटसएवर रीजन, हम लोग Bone में थोड़ी बहुत करेक्शन यहाँ पे देखने को मिल सकती है। बट shibarium जो है अब इमिनेंट है आना, उसकी वजह से पीपल आर परचेजिंग Bone. अगर हम बात करें नेक्स्ट टोकन की, which is in meme category, which is Floki. Floki के बारे में बीच में काफी ज्यादा बातें होनी शुरू हुई, स्पेशली जब से Elon Musk ने यहाँ पे एक जेपेग शेयर करा जहां पे सीईओ लिखा floki को। floki INU का प्राइस काफी राइज हुआ है। उसके बाद अगर हम थोड़ा सा नीचे देखें, यहाँ पे आप साइड में देख सकते हो लास्ट सिक्सटी डेज में आप है four hundred and fifty nine percent, last thirty days से three hundred and twenty seven percent, last fourteen days से seventy three percent, last seven days में thirty eight percent, last twenty four hours में ट्वेंटी सेवन परसेंट। अब बात करें floki की, सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि क्या अब हमें floki परचेज करना चाहिए, क्या हम फोमो में तो परचेज नहीं कर रहे? अगर आप floki परचेज करते हो तो आप थोड़ा होल्ड कर सकते हो, बिकॉज यहाँ पे हमें थोड़ी सी एक करेक्शन देखने को मिल सकती है। उसका रीजन क्या है? लास्ट 24 आवर्स में ये आप गया है 27.1% and the reason is very clear, क्योंकि इन्होंने अपने ट्विटर हैंडल में अपना आगे का रोड मैप शो करा, जहां पे उन्होंने बताया कैसे हमारा डेबिट कार्ड भी आएगा, कैसे हमारी एक यूनिवर्सिटी आएगी, बहुत सारी चीजें उन्होंने बताई अपने रोड मैप में। And people are excited to hold on to Floki, जहां पे लोग देखते हैं floki को as a competition to Dogecoin, जहां पे वो बात करते हैं Elon Musk की। Elon Musk का कहीं मूड तो नहीं चेंज हो रहा, ये भी क्वेश्चन आ रहा है कि कहीं उनका मूड तो नहीं चेंज हो रहा from Dogecoin and shifting to Floki, ये भी क्वेश्चन सामने आ रहे हैं। But yes, looking into the current scenario, top hundred में ये चल रहा है अपने ऑल टाइम हाई से अभी भी डाउन है 84.8%। जो इनका रोड मैप है काफी इंटरेस्टिंग है, काफी अच्छा है जो इन्होंने दिखाया है, बट क्या वो रोड मैप में स्टिक कर सकते हैं, नहीं कर सकते, दैट इज अ क्वेश्चन जिसका आंसर जब मिलेगा हमें तब तक या तो floki का प्राइस काफी ऊपर चला जाएगा, या अगर वहां पे वो नहीं कर पाता तो floki का प्राइस अगेन हमें नीचे आने को मिल सकता है। सो, अगर आप floki में इन्वेस्ट करना चाह रहे हो तो सोच समझ के आपने इन्वेस्ट करना चाहिए। हम लोगों ने floki कब परचेज करा, ये भी एक क्वेश्चन होगा आपके माइंड में। अगर आपको याद हो, हमने जब लास्ट टाइम baby Dogecoin की बात करी थी, हमने कैसे आपको बताया था कि जो हमारी इनिशियल इन्वेस्टमेंट है इन baby Dogecoin वो हमने baby dogecoin से निकाल ली। जब baby dogecoin था in the top 70 in the market cap ranking, वहां से जो हमने इनिशियल इन्वेस्टमेंट निकाली वो हमने डाल दी थी इन floki. एंड floki में अभी भी हम पॉजिटिव चल रहे हैं। Baby dogecoin में जितना भी पैसा अब हमारा लगा हुआ है वो वही लगा है जो baby dogecoin ने हमें कमा के दिया था। जो हमारी इनिशियल इन्वेस्टमेंट है baby dogecoin से बाहर आके अब floki में जा चुकी है। एंड आपको ये भी बता दें कि अभी भी baby dogecoin में ज़्यादा पैसा है देन floki, बिकॉज वहाँ पे हमने काफ़ी अच्छा पैसा बनाया है इन baby dogecoin, इसमें कोई भी शक नहीं है। I am sure अगर आप लोगों ने भी अब baby dogecoin में इनिशियल टाइम में पैसा लगाया होगा तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स वहाँ पे मिले होंगे, स्पेशली जहाँ पे बर्न पोर्टल की बात हो रही थी। तो ये तो बात हो गई floki की, क्या चीज़ें आपको करनी चाहिए। एक्सचेंजेस की बात करें तो काफ़ी एक्सचेंजेस में आज के टाइम में floki जो है वो लिस्ट हो रहा है, इंक्लूडिंग बिंग एक्स। बिंग एक्स एक ऐसा crypto एक्सचेंज जिसमें अगर आप रजिस्टर करते हो using our link which is given in the description below, तो आपको मिलते हैं 50 USDT in the future wallet and वहां पे आप ट्रेडिंग कर सकते हो। ट्रेडिंग से अगर आप प्रॉफिट बनाते हो तो वो प्रॉफिट आप बाहर भी ले जा सकते हो। एंड यहाँ पे आपको केवाईसी करने की भी जरूरत नहीं है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आपके पास 50 यूएसडीटी आ जाएंगे बाय इलेवेंथ ऑफ मार्च। बट इसके अलावा अगर हम बात करें floki में, ये बताया जा रहा है कि काफी बड़े एक्सचेंजेस में Floki is scheduled to list, at least इनके रोड मैप में। अब वो लिस्ट होता है नहीं होता है वो एक सीन है जो आगे जाके पता चलेगा। But coming on to the last token जो हमने meme token कैटेगरी में रख रखा है अभी भी, is the baby Dogecoin. Baby Dogecoin काफी अच्छा यहाँ पे परफॉर्म करा था पहले लास्ट 60 डेज से, आज के टाइम में भी आप है 219%, लास्ट 30 डेज से अगर कंपेयर करते हो तो 148%, लास्ट 14 डेज लास्ट 7 डेज में नेगेटिव चल रहा है 14.8% एंड 29.1%। What is the reason? Reason क्या है इसके नीचे आने का? इनिशियल टाइम में जब इतना ज्यादा पंप हुआ था, अब क्यों नीचे आ रहा है baby dogecoin? जैसे बोलते हैं ना, buy the assumption sell the news, ये एक बहुत बड़ा फ्रेज है जो आपको हमेशा सुनने को मिलेगा इन दी cryptocurrency मार्केट। जब आप लोगों को कुछ लगता है तब उसको परचेज करना स्टार्ट करें। जब वो न्यूज मार्केट में आ जाती है, that is the time when you sell your cryptos. यही चीज हुई with baby Dogecoin. Baby Dogecoin के बर्न पोर्टल की जहां पे बात हो रही थी, baby dogecoin अपना बर्न पोर्टल सामने लेकर आया, बट उसी टाइम में काफी लोगों ने baby dogecoin सेल भी करे, इंक्लूडिंग अस एज वेल। हम लोगों ने भी वहां पे जितनी इनिशियल इन्वेस्टमेंट लगाई थी वो baby dogecoin से निकाल के हमने floki में लगा दी। एंड baby dogecoin में जितना भी प्रॉफिट हुआ था वो रहने दिया in baby Dogecoin. And that is what we are planning to see. Baby Dogecoin में अभी हम कुछ भी नहीं करेंगे, हमने उनको स्टेक करके वापस रख दिया। floki को भी हम यहाँ पे देख रहे हैं कि कहाँ पे रखें। वॉलेट में हम इवेंचुअली शिफ्ट करेंगे, बट करंटली जहाँ पे ट्रेंड चल रहा है floki का, वी विल सी कि कितना हम यहाँ पे प्रॉफिट निकाल सकते हैं, क्योंकि एक करेक्शन तो पक्का आएगी। जहाँ पे एक crypto इतनी तेज ऊपर भागता है वहां पे करेक्शन पक्का आती है, which is exactly what happened with baby Dogecoin.
एंड ये कुछ क्रिप्टोज हैं, ये कुछ ऐसे टोकन्स हैं in the meme token category जो काफ़ी अच्छा पहले से परफॉर्म करते हुए आ रहे हैं। पहले की भी अगर हम बात करें तो इन क्रिप्टोज ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म करा था। आगे भी इनमें एक उम्मीद है कि ये आगे जाके काफ़ी अच्छा यहाँ पे रिटर्न दे सकते हैं to its user, to its investors. यहाँ पे कोई भी ऐसा crypto नहीं है जो आपको ज़्यादा क्वांटिटी में परचेज करना है। meme token की कैटेगरी हमेशा एक छोटी क्वांटिटी में होनी चाहिए आपके पूरे पोर्टफोलियो में। The bigger quantity should be in your blue chip cryptos. For example अगर हम बात करें XRP की, पॉलीगॉन मैटिक की, you know polka dot की, चेन लिंक की, इन सारे क्रिप्टोज में आपकी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। I am not saying कि यही क्रिप्टोज आप जाके परचेज करो। इनफैक्ट जो भी आपको अच्छे लगते हैं, जिसमें आपने रिसर्च कर रखी है, वो जाके अगर आप परचेज करोगे तो आप यहाँ पे होल्ड कर सकते हो। आप नर्वस नहीं होगे, आप डरोगे नहीं इन दी मार्केट। अगर मार्केट फॉल भी करती है, you will be confident on your investment. यही सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों ने करनी है। एंड ये कुछ ऐसे meme tokens हैं जो हमने होल्ड करके रख रखे हैं अपनी किटी में। क्या होगा आगे जाके वो तो खाली टाइम ही बताएगा, बट आज के टाइम में इनके बारे में काफ़ी लोग बात कर रहे हैं। So we thought we'll make a list and share with you कि हमारे क्या प्लान्स हैं इन सारे क्रिप्टोज को लेके which are coming in the meme category. आप लोगों के क्या थॉट्स हैं नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। विद that said guys, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.